जय हिंद फ्रेंड्स, राधे राधे फ्रेंड्स। आपको बता दें कि SSC GD जो है डॉक्यूमेंटेशन में लड़कों को बाहर कर रहा है, उनको रिजेक्शन स्लिप दे रहा है। अभी आपको इसी वीडियो में रिजेक्शन स्लिप भी दिखाएंगे और साथ ही साथ बताएंगे कि कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो बहुत गहराई से चेक किए जाते हैं और अगर उनमें छोटी सी भी कमी निकलती है तो आपको रीमेडिकल मिल रहा है। तो SSC GD का मेडिकल बहुत हल्के में मत लेना, बहुत टफ हो रहा है एक तरीके से, क्योंकि छोटे छोटे जो पॉइंट्स हैं छोटे छोटे पॉइंट्स पर बाहर कर रहे हैं और डॉक्यूमेंटेशन में अगर छोटी सी भी मिस्टेक है तो उसमें भी डायरेक्ट रिजेक्शन स्लिप दे रहे हैं, कोई भी टाइम नहीं मिल रहा। तो अभी आपको रिजेक्शन स्लिप भी दिखाऊंगा। उससे पहले कहना चाहूंगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। और एक बात और बता दूं कि जितना भी मेडिकल चलेगा SSC GD का पर डे हर दिन का आपको रिव्यू इसी चैनल पर मिलेगा। रिव्यू जब तक आ, लेट भले हो जाए, क्योंकि रिव्यू मैं जब तक नहीं डालता जब तक मुझे पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल जाती, इसीलिए मेरा जो रिव्यू है लगभग सात से आठ बजे के बीच में ही हो पाता है और अपलोड करने में लगभग नौ का टाइम हो जाता है। तो आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कर दें। तो चलिए आपको पहले रिजेक्शन स्लिप दिखाते हैं। सामने आप देख पा रहे हो कि एक रिजेक्शन स्लिप है, एक भाई ने मेरे पास सेंड की है और उसको क्या है डॉक्यूमेंटेशन में बाहर कर दिया है, एक छोटी सी बात को लेकर बाहर किया है। देखिए आप इसको पढ़ सकते हैं, रोल नंबर है, कैंडिडेट नेम आपको यहाँ पर देख रहा है, आप पढ़ लेना। और जो भाई इस ये भाई ने मुझसे पूछा कि अब कोई दूसरा हमारे पास ऑप्शन है तो मैं उसको बता दूंगा कि अब आपके पास क्या ऑप्शन है। तो आप भी इस अगर वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो आप कमेंट में जय हिंद जरूर लिख देना और साथ में अपना जो नाम आपका यहाँ पर पड़ा है वो नाम भी अपना डाल देना। तो देखिए जो हम इसमें लिखा है कि your candidate for post of the constable GD examination 2022 is rejected on the following grounds. अगर जो नीचे की जो बातें हैं अगर ये फॉलो हो रही हैं तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा डॉक्यूमेंटेशन में। पहला है disqualified in the biometric verification, अगर आप बायोमेट्रिक इसमें वेरिफिकेशन में डिस्क्वालीफाई कर गए तो आपको रिजेक्शन स्लिप मिल जाएगी। फिर क्या लिखा है, original tenth certificate in the support of the verification of educational qualification and date of birth not produce. मान लीजिए अगर आपके पास जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट है उसमें डेट ऑफ बर्थ प्रोड्यूस नहीं है टेंथ की, तब भी आपको बाहर कर दिया कर दिया जाएगा। फिर लिखा है नीचे ओरिजिनल कास्ट सर्टिफिकेट। मैं बात करूं कास्ट सर्टिफिकेट कैसा होना चाहिए, देखो एस सी एस टी के मेडिकल चल रहे हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर जरूरत पड़ रहा है। तो जो कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए वो आपका मंडल लेवल का होना चाहिए, आपका स्टेट लेवल जैसे जो होता है ना, स्टेट को, कोई स्टेट से बनवाता है कोई सेंट्रल से बनवाता है, तो स्टेट का भले ना माने लेकिन सेंट्रल का मान लेंगे और मंडल का मान लेंगे अगर आपने मंडल से बनवा रखा है। कुछ लोग अपनी तहसील से बनवा लेते हैं तो तहसील वाला यहाँ पर नहीं चलने वाला है, इस चीज़ को आप ध्यान कर लेना, क्योंकि अगर आपने ऐसा किया तो यहाँ पर पॉइंट से आपको बाहर कर दिया जाएगा। अगर आपको दो चार दिन का समय भी दे दिएगा फिर भी आप बनवा नहीं पाएंगे इतनी देर में। तो देखिए अपना पूरा तैयारी करके जाइएगा। अगला देखिए कि original domicile certificate not produce, अगर आपके पास ओरिजिनल डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं, मान लीजिए आपके पास पुराना है वो चल जाएगा, मान लीजिए 2019 का है, तीन साल पुराना है, चार साल पुराना है, वो चल रहा है, लेकिन अगर आपके पास ओरिजिनल नहीं है, फोटो कॉपी लेकर गए तो आपको बाहर किया जाएगा। हाइट चेस्ट रिलैक्सेशन, अब देखिए अगर आप रिलैक्सेशन ले रहे हैं हाइट में चेस्ट में तो उसका भी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर नहीं है तब आपको रिजेक्शन स्लिप दिया जाएगा। एनी अदर आगे लिखिए, आप देखिए पढ़े any other discrepancy noticed specify. अब देखिए इसको जिसमें बाहर बाहर किया गया उसको एक बार पढ़िएगा। लिखा है कि rejected to dismatch mismatch of the passing year of the matric certificate application form of the certificate and original matric certificate. देखिए इसका जो मीनिंग है, इनको जो इसलिए बाहर किया गया है कि इनको जो मिसमैच पासिंग ईयर, अब देखिए जो इनका पासिंग ईयर था, जो मैट्रिक्स की यानी कि अच्छा दस की जो मार्कशीट होती है, सर्टिफिकेट होता है, उसका जो इनका पासिंग ईयर था और जो इन्होंने फॉर्म भरा था उसमें जो पासिंग ईयर डाला था वो मिसमैच हो गया है, इसीलिए इनको रिजेक्शन स्लिप दे दिया गया है। तो अगर आप इसको देखिए, मोहर वगैरह सब लगा दिया है, तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो अब आपके पास, मैं यही कहूँगा कि आपके पास कोई चारा नहीं है। अब आप दोबारा फिर SSC GD exam की तैयारी करिए, दोबारा क्वालिफाई करके इस चीज़ को ठीक करा लीजिए। एक कहाँ से ठीक होगा, अगर आपके मिसमैच है तो आप इलाहाबाद चले जाइए, आप जिस बोर्ड से जैसे होंगे तो आप उसी बोर्ड से, अगर यूपी के हैं तो आप इलाहाबाद चले जाइए, वहाँ से सही हो जाएगा मिसमैच जो आपका सिस्टम है। पहली बात इसमें तो आपने इस मिसमैच ये हुआ है कि आपने फॉर्म भरते समय गलती कर दी थी ना, तो फॉर्म भरते सही से भर देते, इसमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आपने फॉर्म गलत भरा इसीलिए आपको बाहर किया गया है। तो इस बात का आप ध्यान रखना, क्योंकि अब इसमें कोई दूसरा सोल्यूशन है नहीं, क्योंकि जो आपका रिजेक्ट करने का मेन रीज़न यही था कि ओरिजिनल मैट्रिक्स जो सर्टिफिकेट आपके पास है उसमें आपने जो अपना पासिंग ईयर डाल रखा है, एप्लीकेशन फॉर्म में जो पासिंग ईयर डाल रखा है वो रॉन्ग हो गया है। अगली बार आप फॉर्म सही भरना, आप तैयारी करिए, बेस्ट ऑफ लक। तो अब हम बात करते हैं आगे की। देखिए सबसे पहले बात करेंगे मुजफ्फरपुर सेंटर, यानी जो बिहार में है, बिहार की बात करें अगर हम लोग तो देखिए क्या है बिहार में। बिहार में जैसे कल जिन लोगों का हुआ था, जिन लोगों का कल हुआ था उनकी आज अगर बात की जाए तो अभी उनका जो है सब कुछ पूरा चेकअप हो गया है। लेकिन अभी अगर मैं सिंपल सी बात करूं, अभी उनका जो रिजल्ट होता है सुनाना, जिसको रिजल्ट सुना दिया, तो रिजल्ट अभी नहीं सुना है, लेकिन फिर भी लड़कों का कहना है कि उन्होंने पॉइंट्स को नोट कर दिया है। किसमें पॉइंट्स बना रहे हैं वो लोग, ये देखिएगा। अगर आप पहले अपने दांत को चेक कर लीजिए, अगर आपके दांत में कोई प्रॉब्लम है और उसमें कीड़ा लगाया, मान लो छेद है, तो उसको उखाड़वाइएगा मत, उसमें कुछ भरवा लीजिए दांत की दुकान पे जाकर, तब आपको चल जाएगा। अगर आपने उखड़वा दिया तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद अपने कान को, कान को आप एकदम साफ करके जाएं, कान में गंदगी है तो भी नोट कर लेते हैं। और इसमें क्या होता है, सबसे खतरनाक जो पॉइंट चेक हो रहा है बिहार में, खतरनाक पॉइंट जिसको कहेंगे, वो हो रहा है नोकनी। नोकनी बहुत अच्छे से चेक हो रही है। इसमें क्या हो रहा है कि आपको लिटा दिया जाता है और लिटा कर चेक कर रहे हैं नोकनी। और नोकनी का अगर एक बार पॉइंट बन गया है भाई साहब तो फिर दोबारा टूटना है ही नहीं, ऐसे समझ लीजिए। तो ये पॉइंट बहुत खतरनाक बनता है, तो आप अच्छे से अपना देख लीजिएगा। और नोकनी कैसे रिमूव करना है, कैसे कोई ना जान पाए, उससे आप मुझसे कांटेक्ट करिए, मैं आपको तुरंत बताऊंगा, तो पकड़ में नहीं आएगी आपकी नोकनी। चलिए अब बात करते हैं अगर आगे की आई चार्ट की बात करते हैं। आई चार्ट, देखिए आई चार्ट बिहार में कौन सा पढ़ाया जाता है, बिहार में जो पढ़ाया जा रहा है वो ए बी सी डी वाला पढ़ाया जा रहा है। जैसा आप सामने देख पा रहे हैं कि जो बिहार में चार्ट पढ़ाया जाता है वो सेम कुछ इसी प्रकार से है या यही हो, आ, क्योंकि एक लड़के ने बताया कि ए बी सी डी का है तो ए बी सी डी में यही आता है। इससे एक डिफरेंट भी आता है जो मैंने एक पहली वीडियो डाली थी जब मैंने बताया था कैसे क्या मेज़र करना है अपने आप, तो उसमें दिखा रखा था वो वाला चार्ट होगा, नहीं तो ये वाला चार्ट पढ़ाया जा रहा है एक लड़के ने जो बताया है। और अब मैं बात करूंगा रांची सेंटर की, तो आप ऐसे चार्ट को देख लीजिए। कलर ब्लाइंडनेस के लिए अगर आपको है तो आप मेरे से कांटेक्ट करिए, मैं तुरंत आपके व्हाट्सएप नंबर पर आपको बुक भेज दूंगा कलर ब्लाइंडनेस की, उसको रट लीजिए। अगर आपके कलर ब्लाइंडनेस है तो आप अगर रट लेंगे तो काम चल जाएगा भाई साहब। तो अगर क्योंकि मेडिकल में अगर आपके अच्छे स्कोर है, मेडिकल में बाहर हो गए तो फिर क्या फ़ायदा, इसीलिए कहता हूँ कि आप प्रिपरेशन करिए मेडिकल की भी। चलिए रांची सेंटर की अगर बात करें तो रांची सेंटर में क्या हो रहा है कि जैसे कि आज जिन मैं अगर बात करूं, जैसे आज जो लोग गए, आज गए तो उनका क्या हो, डॉक्यूमेंटेशन ही पहले हो रहा है और नेक्स्ट डे क्या हो रहा है, उनका पूरा मेडिकल हो रहा है। सभी सेंटर की बात कर रहा हूँ, ओवरऑल जितने भी सेंटर हैं सभी सेंटर के ऐसे चल रहा है। और फिर उनका नेक्स्ट डे यानी तीन दिन लग रहा है। जो हमारा डी एम ई का जो मेडिकल चल रहा है डी एम ई का, उसमें थ्री डेज लग रहे हैं और फिर थ्री तीसरे दिन रिजल्ट आता है और फिर उसके बाद रीमेडिकल का प्रोसेस चलेगा। तो एक दिन नहीं लग रहा है, पूरे तीन दिन लग रहे हैं। पहले दिन तो आपका डॉक्यूमेंटेशन होगा और डॉक्यूमेंटेशन में छोटी छोटी सी बातों पर आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो वो छोटी सी बात जो भी मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताई, आप ध्यान कर लेना, नहीं तो आप बाहर हो जाएंगे। उसके बाद रांची सेंटर की बात करूँ, जो आज गए उनका तो डॉक्यूमेंटेशन हुआ। कल वालों की अगर मैं बात करूँ तो कल वालों को सबसे ज़्यादा जिसमें पॉइंट बना है वो देखिए किसमें किसमें बना है। सबसे ज़्यादा अगर पॉइंट की बात करें तो सबसे ज़्यादा पॉइंट बने हैं ईयर में। ईयर में क्या हुआ, उनके ईयर वैक्स था तो उसके उन्होंने पॉइंट को नोट कर लिया है। दूसरा सबसे ज़्यादा पॉइंट बना है नोकनी, नोकनी में सबसे ज़्यादा पॉइंट वहाँ पर बनाया गया है, तो इसको भी आप लोग सही करके जाइएगा। और फिर हमारा आई में बना है, वहाँ पर आई थोड़ा डिफरेंट करवाया जा रहा है। देखिए वहाँ पर जो चार्ट पढ़ाया जा रहा है रांची में, वो ए वाले चार्ट पढ़ाया जा रहा है जो आपके सामने है। जैसे कि ये पूछता है किधर मुँह खुला है किधर मुँह नहीं खुला, ये देखिए ऐसे चार्ट, जैसे ए हो गया, ओमेगा वाला हो गया, ऐसे वाला हो गया, इधर वाला हो गया, इधर वाला हो गया, ऐसे हो गया। और ये रैंडमली पूछे जा रहे हैं। आपकी एक आंख बंद करके पूछेगा, फिर कहेगा इसको बंद कर लेगा, इसको पूछ लेगा। आपको इंग्लिश पढ़ा के भी देखते हैं, छोटे छोटे अक्षर में लिखा है, उसे भी आपकी आंखों का टेस्ट किया जाता है। उसके बाद क्या होता है, देखो डीएनएस में किसी का पॉइंट नहीं बन रहा है। डीएनएस जो होता है ना, नाक वाला पॉइंट, डीएनएस का किसी का पॉइंट नहीं बना है अभी तक। कैरी एंगल जो भी खतरनाक पॉइंट होता है, इसमें भी अभी किसी का पॉइंट नहीं बना है अभी तक। अब जो कल मेडिकल का जो रिपोर्ट आएगा उसमें पता चलेगा क्या फेल रेशियो है, क्या पास रेशियो, कितने को री मेडिकल मिला है। तो अभी जो अपडेट थी वो मैंने आपको बताई है। और अगर मैं एक अपडेट की बात करूँ तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपना डीएमई करवा रहे हैं और तो जब तक आपका ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट ना हो जाए तब तक आप कुछ भी ना खाएं, केवल और केवल पानी पिएं। अगर आपने पानी के अतिरिक्त जूस पी लिया, दही पी लिया, कुछ भी पी लिया तो आपका इसमें पॉइंट बन जाएगा। तो मैं आपसे कह रहा हूं कि जब तक आपका ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट ना हो जाए आप कुछ भी नहीं आपको खाना है, केवल पीना है। वो भी पीने में क्या, केवल पानी को पीना है। अगर आप पानी पियेंगे तो आपका रिजल्ट सही आएगा। और अगर आपने समोसा या टिक्की या कुछ भी खा लिया तो आपके यूरिन में या फिर आपके ब्लड में कमी आ जाएगी। तो इस बात को आप ध्यान रखना। केले भी नहीं खाना, कुछ खाना ही नहीं है, फल भी नहीं खाना, only drink to water, drink को ही पीना है, मतलब जो ड्रिंक नहीं मतलब पानी को पीना है, ठीक है। तो आप इसको ध्यान कर लीजिएगा। अब अगर मैं बात करूं जो हमारे सेंटर है, जैसे कि भोपाल सेंटर की अगर बात कर ली जाए तो सेम कंडीशन भोपाल सेंटर की है। और जो मैंने अभी बताया कि मतलब बाहर कर अंदर बैठालते हैं, फिर बस आती है, फिर लेकर जाती है, सभी जगह तीन दिन का प्रोसेस चल रहा है। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर कोई सेंटर छूट गया है जो आपके आसपास है, मैं मैं उसका रिव्यू नहीं बता पा रहा हूँ, तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट करिए, मैं आपको फ़ोन पे बताऊंगा। क्योंकि अगर यहाँ पर बताऊंगा तो वीडियो क्या हो जाएगी, वीडियो की लेंथ बढ़ जाएगी और वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो वीडियो लंबा ना हो इसलिए शॉर्ट में जो पूरा निचोड़ होता है आपको बता देता हूँ। अगर आपके सेंटर का मैंने नहीं बताया तो आप मुझसे कांटेक्ट करिए, मुझसे पूछिए। और जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं और उन्होंने अपना मेडिकल दिया है तो वो लोग मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें, जो कि सभी लोग कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन। जो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ वहाँ पर मेरा नंबर भी मिलेगा और मेरा व्हाट्सएप ग्रुप भी मिलेगा, तो आप उसको ज्वाइन कर लेना और अपने अपने रिव्यू सेंड करना। अगर कोई भी सोल्यूशन होगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो गाइस मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you so much for watching this video. और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। जय हिंद।